यहाँ तक कि मेरी पत्नी सर मेरी जान लेना चाहती है। मैंने कहा मेरी सर नौ साल की बेटियां हैं सर, और मेरी बेटियों से मिलने मिलने नहीं दिया जा रहा है सर।
पति ने पत्नी को एसडीएम बनाया और पत्नी ने आखिरकार पति को धोखा दे दिया और किसी और के साथ अफेयर्स चलने लगे। पूरे इंडिया में इस वक्त एक ही नाम सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रहा है और साथ में मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी ये डिबेट का मुद्दा बन गया है।
उनके पति आलोक मौर्य के बीच छिड़े घमासान में Jyoti Maurya खुद सामने आई और उन्होंने अपने पति के हर आरोप का खुलकर जवाब दिया। न्यूज़ 18 से।
यह मामला वाराणसी की Jyoti Maurya और आजमगढ़ के आलोक मौर्य के बीच का है। दोनों की शादी 2010 में हुई थी, उनकी दो बेटियां।
दोनों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। थाने में केस भी दर्ज किए जा चुके हैं। आलोक का कहना है कि उन्होंने ज्योति को शादी के बाद अपनी छोटी सी तनख्वाह से पढ़ाया लिखाया, एसडीएम बनाया, लेकिन अधिकारी बनते ही ज्योति का अफेयर किसी होम गार्ड अटेंडेंट से चलने लगा।
आपको बता दें ये कहानी यूपी के वाराणसी की है, जहां पर दरअसल 2010 में आलोक मौर्य और Jyoti Maurya की शादी हो जाती है। Jyoti Maurya उस वक्त ग्रेजुएशन कर रही थी और आखिरकार वो अपने पति आलोक मौर्य को कहती है कि मुझे और पढ़ना है, मुझे पीसीएस के लिए तैयारी करनी है। जिस तरीके से कश्मीर में जेकेएएस का एग्जाम होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का एग्जाम होता है पब्लिक सर्विस कमीशन का, उसी तरीके से यूपीएस, यूपी में पीसीएस का एग्जाम होता है।
Jyoti Maurya सर वो पढ़ना चाहती थी सर, मैं उनको लेके इलाहाबाद चलाया। उनको सर मैंने पढ़ाया, पैसे उधार लेके, कैसे मैं छोटा कर्मचारी सर, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे, मेरे पिताजी पैसे दिए, मैंने उनको पढ़ाया लिखाया। वो 2016 में सर पीसीएस, 2016 में पीसीएस अधिकारी बन गई, एसडीएम पद पे चयन हुआ सर उनका।
तो आखिरकार पति प्रयागराज पत्नी Jyoti Maurya को ले जाता है और वहां पर 2016 तक प्रेपरेशन करवाता है। आलोक मौर्य जो है उसका यह कहना है कि मैंने अपनी पत्नी को पढ़ाने के लिए लोन लिया, घर से कर्जा लिया और साथ में कहीं एक जगह पर काम करने के बाद उसको पढ़ाया, उसको 2016 में एसडीएम तक बनाया और आखिरकार उसके साथ बेवफाई हुई, उसके साथ धोखा हुआ। जो पत्नी sdm Jyoti Maurya है उसका अफेयर्स किसी मनीष दुबे जो कि होमगार्ड का कमांडेंट बताया जा रहा है उसके साथ उसका अफेयर्स चल रहा है। आलोक मौर्य का यह भी कहना है कि उसको जान से मारने की धमकी दी जा रही है और साथ में उसको तलाक देने पर भी दबाव बनाया जा रहा है, जबकि उसकी दो बेटियां ऑलरेडी है।
सर आज परिस्थिति ऐसा बन गई कि वही ससुर और वही पति राम मुरारी मौर्य दहेज उत्पीड़न का आ, मामला सर झेल रहे हैं सर हम। और सर यहाँ तक कि मेरी पत्नी सर मेरी जान लेना चाहती हैं, मुझे सर फोन करके कही है कि ये जांच सब रुकवा दो, नहीं तो तुम्हारी जान चली जाएगी सर। उसके पीछे सर उनका भाई सचिन मौर्य मेरे पीछे लगा हुआ, मेरे घर के आगे पीछे रहता है, बंदूक लेके घूम रहा है।
आपको ये बता दें कि जब 2010 में उनकी शादी हुई थी उसका एक कार्ड भी सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, जिसमें जो आलोक मौर्य है उसको ग्राम पंचायत अधिकारी के तौर पर पेश किया गया है और दोनों तरफ से आरोप जो है, एलिगेशन जो है वो लगाए जा रहे हैं। जो, जो Jyoti Maurya के घर वाले हैं उनका ये कहना है कि ये कार्ड आलोक मौर्य के घर वालों ने उस वक्त छपाया था, जबकि आलोक मौर्य के घर वाले ये कह रहे हैं कि ये कार्ड हमने नहीं बल्कि उन्होंने छपाया था। बहरहाल जब 2016 में Jyoti Maurya पीसीएस के लिए क्वालिफाई हो जाती है, उसकी सोलहवीं रैंक आ जाती है, यानी टॉप रैंक में आ जाती है। उसके बाद में Jyoti Maurya जो है वो एसडीएम बन जाती है। एसडीएम बनने के साथ ही उनके घर में जो है रिश्ते खराब होने लगते हैं और आखिरकार आलोक मौर्य इस नतीजे पर पहुंच जाता है, वो मीडिया के सामने आ जाता है और ये कहता है कि उसके साथ जो है नाइंसाफी की जा रही है और उसका जो अधिकारी है जहां पर वो काम कर रहा है, दरअसल आलोक मौर्य एक सफाई कर्मचारी है, वो वहां पर MTS जिसे हम मल्टीटास्किंग स्टाफ कहते हैं, वो एज ए मल्टीटास्किंग स्टाफ वहां पर काम करता है। आलोक मौर्य का यह भी कहना है कि उसके जो अधिकारी वहां पर है उसको उस पर यह दबाव बनाया जा रहा है कि आप आलोक मौर्य को किसी तरीके से वहां से सस्पेंड करा दो, वहां से उसको नौकरी से निकाल दो। तो उसका यह कहना है कि उसकी जो पत्नी एसडीएम पत्नी Jyoti Maurya है वो ही ये दबाव बनवा रही है और मुझे वो नौकरी से निकालने की कोशिश करवा रही है।
और ये अपने पद का दुरुपयोग करते हुए मेरे जिला पंचायत अधिकारी, राज अधिकारी जो कि सर बहुत ईमानदार अधिकारी है, उनसे बार बार शिकायत कर रही है कि इनको बर्खास्त कर दीजिए।
कहाँ कहाँ आपने शिकायत की है?
सर मैंने मुख्यमंत्री क्या किया सर, धूमनगंज थाने में सर मैं दस बार गया हूँ सर, मेरी शिकायत दो महीने से नहीं लिखी जा रही।
कितने बच्चे हैं आपके?
सर दो बेटियां हैं मेरी सर।
किसके साथ रहती हैं?
सर अभी तो मेरे साथ रह रही थी तो।
कहीं एक और आरोप भी है, इस पर आपको पहले थोड़ा सा बताते हैं। 2010 में इनकी शादी हो जाती है पहले और फिर उनकी दो बेटियां भी होती हैं। तो 2015 में जो Jyoti Maurya है वो पीसीएस क्वालिफाई कर देती है, सोलहवीं रैंक आ जाती है। आलोक मौर्य ने यह भी बताया है कि उसको जान से मारने की धमकी मिल रही है और वो पुलिस के साथ साथ कई एक एजेंसीज के पास गए पर कोई भी एक्शन अभी तक नहीं हो पा रहा है। सोशल मीडिया पे यह कहा जा रहा है कि Jyoti Maurya को अपने पद से हटाया गया है, जो कि सरासर गलत है। अभी भी Jyoti Maurya को नहीं हटाया गया है, योगी सरकार ने उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की है। साथ में यह भी बताया जा रहा है कि जो कमांडेंट मनीष दुबे हैं उसके खिलाफ एक कमेटी बनाई गई है जो इस पूरे केस की इन्वेस्टिगेशन करेगी। दरअसल आलोक मौर्य की शिकायत पर जो डीजी कमांड डीजी होमगार्ड्स हैं उन्होंने उस पर एक जांच कमेटी बिठाई है, वो इस पूरे केस की तफ्तीश करेगी, इन्वेस्टिगेशन करेगी। सोशल मीडिया पे लोग अलग अलग कमेंट्स कर रहे हैं। कुछ लोग जो हैं वो आलोक मौर्य का सपोर्ट कर रहे हैं और कुछ लोग जो हैं Jyoti Maurya का भी सपोर्ट कर रहे हैं। खासकर आलोक मौर्य के साथ बहुत सारे लोग जो हैं वो हमदर्दी कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अगर आलोक मौर्य ने मेहनत करके अपनी पत्नी को एसडीएम बनाया तो इस वक्त पत्नी Jyoti Maurya को उसके साथ चलने में क्यों दुश्वारी हो रही है, क्यों उसके साथ उसको चलने में परेशानी हो रही है। ये सोशल मीडिया पे लोग सवाल कर रहे हैं और ये इस वक्त पूरे नेशन में, पूरे इंडिया में ये इस वक्त सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रहा है और मेन स्ट्रीम मीडिया में ये डिबेट का विषय, डिबेट का मुद्दा बन गया है।
इस पर कल Jyoti Maurya भी मीडिया के सामने आई, उन्होंने कुछ सवालों के जवाब दिए। उन्होंने कहा कि ये एसडीएम और सफाई कर्मचारी वाला मामला नहीं है, ये पति और पत्नी का मामला है। दरअसल हम दोनों में नहीं बनती है, दरअसल हम दोनों की ये लड़ाई है और इसमें कोई पद का मामला नहीं है। उन्होंने दूसरी बात अफेयर्स के बारे में ये कही कि ये मेरा पर्सनल मामला है, मैं किसके साथ अफेयर्स रख लूं, मैं किसके साथ शादी कर लूं, किसके साथ रह लूं, किसी के किसके साथ ना रह लूं, ये मेरा पर्सनल मामला है, इसको मैं मीडिया में नहीं कुछ कहना चाहती, इसके बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहती हूं। आलोक मौर्य ने कुछ पर्सनल चैट्स के साथ साथ अपनी एक कॉल रिकॉर्डिंग को भी वायरल किया है, जो इस वक्त बड़े पैमाने पर शेयर किया जा रहा है, जिसमें आलोक मौर्य ये कहने की कोशिश कर रहा है कि उसकी जो पत्नी Jyoti Maurya है वो मनीष दुबे के साथ जो है उसका अफेयर चल रहा है और साथ में उसका एक चैट, व्हाट्सएप चैट भी वायरल हो रहा है, जिसमें ये लिखा गया है कि जो Jyoti Maurya है वो मनीष दुबे के साथ चैट कर रही है। देखिए, अब ये इनके आपस की लड़ाई नहीं बल्कि ये पूरे मुल्क की लड़ाई बन गई है। बहुत सारे जो हस्बैंड्स हैं उन्होंने अपनी पत्नियों को वापस बुलाया है, जिन्होंने अपनी पत्नियों को पढ़ने के लिए किसी और जगह भेजा था, अब उनको वापस बुलाया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन डेढ़ सौ ऐसी ख़वातीन हैं, डेढ़ सौ ऐसी लड़कियां हैं जिनको जिनकी शादी हुई थी, जो पढ़ने के लिए बाहर गए थे, शादी के बाद उनको बड़े इंस्टीट्यूट से वापस बुलाया गया है, जिनको अब पढ़ने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आज ज्योति ने इस तरीके का मामला किया और कल वो भी कर सकती हैं, और ज्योति का ये एपिसोड जो है अब बाकी लड़कियों के साथ भी जोड़ा जा रहा है। यूपी की गलियों के साथ साथ ये पूरे इंडिया में मामला गरमाया हुआ है। ये अब पति पत्नी का मामला, जिस तरीके से मैंने ओपनिंग में ही बताया, ये अब सिर्फ पति पत्नी का मामला नहीं रहा, अब ये लोगों का मुद्दा बन गया है। लोग इस पे दिन में बात करते हैं, लोग इसकी न्यूज़ को शेयर करते हैं, इनके वीडियोस को शेयर करते हैं और खासकर मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी इस वक्त इस पर खासा असर देखा जा रहा है। जिस तरीके से हमने आपको ओपनिंग में ही कुछ वीडियोस दिखाए थे, जिसमें आपने अंदाज़ा किया होगा कि किस तरीके से जो है इनके वीडियोस को वायरल किया जाता है। आपका इस हवाले से क्या रिएक्शन है, आपका इस हवाले से क्या कहना है, आप अपनी राय जो है कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं।